आपका स्वागत है आज जो वर्ल्ड की फिगर से दुनिया की फिगर हैं वो इस समय 25,58,000 लोग इससे संक्रमित हैं जो फिगर मैं अभी आप से बोल रहा हूँ और हो सकता है कि जिस समय आप देख रहे हो उसमें कुछ फरक फिगर दिखा रहा होगे कि वो उसको लेटेस्ट करके अप्लोड कर दिया जाएगा डेथ एक लाख सततर हजार लोगों की दुनिया में हो चुकी है इंडिया में कुल अभी तक संक्रमित लोग 20,178 हैं 20,178 डेथ 6,45 हैं और कल का दिन 21 एप्रिल मेरे हिसाब से थुड़ा मुश्किल वाला था क्योंकि 1541 नई केसिस आए उसके दो दिन पहले 19 और 20 को इसमें गिरावट आई थी 18 को मैक्समम हुए थे 2013 फिर 19 बीस को गिरावट आई और 20 से जादा 21 में केस हुए हैं 1541 और कल 21 तारिक को अभी तक का जब से अपने यह हम लोग कोरोना का टकोप आया है मैक्समम डेध भी कल हुई है 53 की इसमें एक फिगर मैं इसलिए क्योंकि देखिए लॉंग ड्रॉन है यह डराने के लिए नहीं है यह आपको इसलिए है कि आप तयार हुई है एक लंबे संघर्ष का सबको साथ मिलके रहना है धैर नहीं कोना है एक लिंक दे दे रहे हैं आपको सेंपल लिए वो 633 लोगों का टेस्ट हुआ जिसमें से 4.1% और यह रेंडम लिलिया मतलब यह उस सैंपल को रेंडम लिलिया उसमें से 4.1% लोगों को यह पाया गया है कि उनका पॉजिटिव टेस्ट है उसी में यह बताया गया है कि Los Angeles की टोटल पोपलेशन 8 मिलि तो वहाँ पे करीब 3,20,000 लोग संक्रमित होने चाहिए ऐस पर दिस है वो है आप देख लीजेगा कहना उस रिपोर्ट का ये है उन सज्जिन का ये है कि जो अभी आ रहा है जो एक्चुल दिखा रहा है ये उससे 40 गुना जादा है तो अगर सब लोगों के टेस्ट होने लगेंगे तो ये मानी हुई बात है कि कोरोना पॉजिटिव के बहुत से केसिज आएंगे मैं सिर्व आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये एक लंबी लडाई है और अभी जो भी केसिज हो हम लोगों को इसमें थोड़ा सतर्क रहना है मैं अब मुक्ष उस पर आजाओ थोड़ा इसमें आपको ब्रीफ कर दूँ आज हम लोग बात करेंगे जो एक I.M.C.T. बनी है सकेन सरकार ने एक टीम बनाई है जो हर जगर जाके inspection कर रही है फिर हम लोग कैसे West Bengal में वो हो रहा है कैसे राजस्तान में उसको handle कर रहे है और फिर रास्ट में हमारे जो डॉक्टर से भी मैंने बात किये वो आम उसमें क्या क्या बचाओ की बात कर रहा है ये सब करेंगे सबसे पहले West Bengal की बात करें ये New York Times के 14 April की रिपोर्ट है वो भी लिंक दे रहे हैं और The Sunday Guardian की 18 की ये रिपोर्ट है वो भी आपको लिंक दे रहे हैं इन सब में ये बताया गया है कि और खास करके West Bengal की हम बात कर रहे हैं कि West Bengal में जो अभी हो रहा हो दिखा रहे हैं कि बहुत कम हुए हैं वहाँ पे केसिस और जो वहाँ पे क्या हुआ है कि उन्होंने थोड़ा स्लोविंग डाउन ओफ डिटेक्शन ऑफ कॉरना केसिस हैं मूल रुप से वहाँ टेस्टिव अब इन दो पेपर के हिसाब से टेस्टिव कम होनी शुरूब हुए है क्यों हुआ है क्योंиком जो विरोक्रिटिक टेस्टिग काновशीजर है वहाँ पर उन्होंने इतना जो कर दिया है कि अगर किसी को टेस्ट कराना है तो वाया सरकार जाएगा फिर वहाँ पर ये भी है कि अगर कोई death हुई है तो वो release मतलब अस्पताल नहीं करेगा वो release government agency ही करेगी उनको आएगा और फिर उसको test करके देंगे वहाँ के काफी doctors आप ये दोनों अगर report पढ़ लेंगे बहुत से doctors वहाँ इस समय इसके against खड़े हो गए है उनकी मुख दो तीन समस्या है पहली समस्या जो पूरे देश में है वो उन doctors भी face कर रहे है वो face कर रहे है वहाँ PPE की जो समस्या है क्योंकि उनका कहना है कि बिना उसके PPE kits के हम लोग expose हो रहे हैं दिक्कत हो रही है एक समस्या ही है दूसरा उनका समस्या ही है वो ये कह रहे हैं कि हमारे पास परियाप testing की kits हैं लेकिन sample आना कम हो गए है और इस उसमें एक data भी वो बता रहे हैं वो यह data सब 18 April के हिसाब से हैं West Bengal में 18 April को per million मतलब पर 10 लाग पे 33.7% लोगों का test हुआ है जबकि All India Average 18 April को इस report इस paper के साब से 156.9 पर 10 लाग था फॉर एवरी million आज की तारिक में हिंदुस्तान का जो average है वो 335 पर million है मतलब 335 लोग पर 10 लाग पे जिनका test हो रहा है West Bengal में यह गती बहुत धीर है और इसी लिए बहुत से चीजें उन्हों है doctors ने उठाई हैं देखिए West Bengal के बारे में दो चीजें मैं बता दूँ एक तो West Bengal एक ऐसा है जिसने पहले भी जब पुराने उसमें आज से समय का सयुक्त बंगा उसमें बहुत लोगों किन्यत्य हुई थी दूसरा यहां के doctors और यह इन लोगों ने बहुत जगह लिखा है यहां के बहुत से doctors situation बहुत से जो इस सब जगह लिख रहा है कि हम लोगों को यह चीजें चाहिए और वो उसमें कुछ-कुछ कमिया निकाल रहे हैं कि बहुत क्या क्या दिक्कत हो रहे हैं क्या क्या नहीं हो रहे हैं और उसमें उनके तरह-तरह के claims है जो इस तोरह से कहा जा रहा है बेसिकली ले देके कि वो अंडर रिपोर्टिंग हो रही है अब हम लोग आ जाएं कि क्या भी हुआ जिसकी वज़े से शोड़ी controversy हो रही है हुआ हुआ यह कि देखिए चौदा तारिक को प्रधान मंत्री ने एक राश के नाम संदेश दिया और फिर उसमें कई चीजें बताई गई कैसे कैसे होगा अब दो चीजें हैं कि एक national लेविल पे common exit route होना चाहिए कि एक statewide exit route होना चाहिए exit route मतलब वो हमने यह सब आपको पताई है कि red और orange और green districts हैं और किसमें कितना है वो सब मैं उस पे दुबारा नहीं आ रहा हूँ लेकिन हम अपने यह lockdown को कैसे दीरे-दीरे करके इससे हटाएंगे ऐसा माना जा रहा था कि बहुत से लोगों का यह विचार है कि यह bottom's up होना चाहिए उस ही उसमें यह state के ऊपर छोड़ देना चाहि कि इस से कैसे बहार निकलेंगे state wise और उसमें उन्होंने पहले उसमें कहा कि हम restaurant खोलेंगे नौन एसी बारबर शॉप्स नौ की दुकाने क्योंकि देखिए यह मेरे भी बाल बढ़ गए है मुझे भी बाल कहीं कटवाना है नौन एसी बारबर को खोलेंगा और किताब की केरल इसको बहुत अच्छे से हैंडल कर रहा है और वो confront करने के इस समय मूर में नहीं जबकि by training जो communist होते हैं वो confront करना विरोध करना उनके जैसे DNA में है लेकिन इस समय वो confrontation वाला route नहीं ले रहे हैं अब क्या हुआ कि यहां पे Saturday Sunday को एक Ministry of Home ने एक कार्कम बनाया जिसमें उ Ministerial Center Team और Inter Ministerial Center Team मतलब अलग-अलग मंत्रायलों की होगी और जो headed by a additional security level की अफसर से होगी मनला एक senior आदमी जो जब स्टेट में जाये तो उसकी थोड़ी धमक रहे क्योंकि वो दूसरे जब IAS से बात करें तो बहुत junior अफसर ना हो और इसका जो भी orders निकल रहे हैं जो भी हो दोनों लोग इसको कोडिनेट करता है मतलब सीधे सीधे यह Ministry of Home से कोडिनेट हो रही है जो अमेशाजी जिसके मंत्री है अब Ministry of Home ने एक order निकाला Supreme Court का हवाला देते हुए कि Section 35 जो disaster management है उसके तहत उन्होंने एक order निकाला है और वो order क्या है उसका क्या basis है मतलब यह IMCT की basis क् यह क्या जाके करेगी यह क्या क्या देखेगी पहली चीज़ यह वहाँ जब किसी स्टेट में जाएगी किसी जिले में जाएगी तो वो देखेगी किया incident of violence against health workers, doctors, paramedical यह कितना हो रहा है दूसरा वो देखेगी यहा social distancing की norms कितनी flout हो रहे है यह उन्होंने यह सब उन्हीं क इसे हवाले से मैं बोल रहा हूँ तीसरा वो देखेंगी कि private और commercial vehicle में क्या passenger भरके जा रहा है अब अगर बहुत ध्यान से देखिए तो यह सारी चीजें कहीं से भी इसमें कहीं medical का कोई रोल नहीं आ रहा है यह सब law and order की problems है मतलब क्या सवारी गाड़ी में जादा लोग भ कि यह law and order कौन है कर रहा है दूसरा यह IMCT क्या करेगी इसका भी ministry ने बताया है उन्होंने बताया है कि on the spot assessment करेगी मतलब यह जिस जिले में या जिस राज्य में जाएगी वहाँ पे मौके पे पहुँचेगी उसका assessment करेगी और वहाँ situation के हसाब से जो जो authority है वो state authority को directions देग direct करेगी मतलब advisory रोल नहीं है order वाला है कि तुम ऐसे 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 आप करिये तो यह law and order में कहीं ना कहीं state government को बताएगी कि आपको ऐसे ऐसे करना है इसका एक order निकला है उस order में इन्होंने जब सब यह सब तो लिखाई है हवाला फिर आगे कहा है कि इसको एक civilization का जहाज इनको आप कि यहां तक पहुंचा देगा मतलब इस state government को जब इन्होंने लिखा है और फिर state government की जम्यदारी होगी logistics, accommodation, transport, इनकी PPE kits क्योंकि इनको ना संक्रमन लग जाए और यह सब state government को इसका इंतजाम करना है फिर इन्होंने identify किये कि सबसे पहले देश में सबसे खराब कौन सी ज जारा जिले में साथ districts West Bengal की हैं और चार डिस्टिक West Bengal से बाहर की हैं इनके नौम के साब से worst hit districts है जोहां सबसे जादा खतरा है as far as Ministry of Home is concerned जहां पे IMC T भेजने की जरूरत है इस team को भेजने की जरूरत है पहला मुंबई है जहां पे 2070 लोगों लोग उस समय तक यह decision हुआ था या उन्निस का पूने में 470 cases इन दौर में 707 cases जैपुर में 485 cases यह कुल मिलाके इन चार जिलों में 3723 cases हुए हैं अब जो आप West Bengal पे आजाए और इनकी figures सुन लीजे क्योंकि मैं इसलिए क्या रहा हूं कि जब आप figure देखेंगे तभी आपको लगेगा कि कुछ क्या हो रहा ह West Bengal में 60 district में कुल मिलाके 224 case आपने ठीक सुना कुल मिलाके 224 case 224 cases in 7 districts of West Bengal मतलब जो सबसे कम जैपुर एक single है वहाँ पे भी 485 है उसके आजे से भी कम इन 7 जिलों में मिलाके हैं उसमें भी अगर कोलको तक हो के 105 cases निकाल दिये जाए तो बाकी 6 districts में कुल 119 case हैं बाकी जगए हैं यहाँ पे दो team में गई हैं छे में से एक team मुंबई गई एक पूना गई एक इंदोर गई एक जैपुर गई दो team में West Bengal आई हैं टीम जो पहली team है वो कुलकता जो पहुंची है वो देख रही है कुलकता 105 हावलाच्छी है 46 मिला के 209 आउट आफ जो हम इसको 224 हैं उसमें से 209 इन चार जिलो में हैं अब बचे आपके 15 cases और यह 15 cases नौर्स बेंगॉल में हैं एक टीम सीजह बाग दोगरा पहुंच गई है और वो स्टीम में जो 15 जो तीन जिलो में केसे हैं वो भी सुन लीजे दारजलेंग में कुल तीन केस जो वर्स हिट हिट माना जा रहा है जलपाई गुडी में पांच केस केलिम पॉंग में साथ केस और वो भी केलिम पॉंग में जो टोटल साथ केस हैं लास केस जो रिपोर्ट हुआ था वो सेकेंड एपरिल को जलपाई गुडी में लास केस जो रिपोर्ट हुआ था और दारजलिंग में जो last case support हुआ था वो 16 एपरिल को मतलब यह यह नहीं कि कोई नया कुछ एकदम से हो रहा है या वो हो रहा है अब यहाँ पे जो दिक्कत शुरू हो रही है और जहां से मुझे ऐसा लगता है कि एक serious matter है यह serious matter इसलिए है कि यहाँ पे कहीं state of center का टकराहट की बात हो रही है Monday 20 April को जैसा paper कह रहा है और जैसा मंताब energy कह रही है West Bengal को यह communication मिलने के 30 minute के अंदर मतलब विदन half an hour यह team वहाँ से रवाना हो चुकी थी तिल्ली से और यह एक team कलकता और एक team बाग दोरगा पहुँच गई थी क्योंकि यह अजीब सा अगर आप देखिए तो यह साथ district में आप जो number of cases हैं और जो चार डिस्टिक में अलग-अलग हैं अच्छा यह कहना यह मानते हुए कि वहाँ पे under reporting मान लीजे हो रही है यह मान रहा है जैसा New York Times या Guardian कह रहा है वह अंडर रिपोर्टिंग हो रही है यह मानते हुए कि महाँ दिकत हैं तो यह सिर्फ कि एक बज़े हमें शाह साब से बात की और उन्होंने उनसे एक बहुत basic question ने पूछा कि आपने जो भेजा है इसकी क्या criteria है आप किस criteria से इसको भेज रहे हैं क्योंकि अगर यह आप करें वर्स्टिट जो बोलना है तो इन सातों डिस्टिक से ज्यादा वर्स्टिट बहुत स नाम गिना है उसमें और दूसरा यह है कि यह जो 11 लिटर्स बने हैं वो बिलकुल एक जैसे हैं मतलब उसकी सारी भाशा एक जैसी है तो इसका मतलब बंबाई के 2000 और कैलिम पाउंग या वहां के तीन केस आपके साब से सेम ढंग से आप treat कर रहे हैं जो ministry of home कह रहा है वो यह कह रहा है कि अगर इस तरह के incidents को हम allow करेंगे तो उन जिलों में भी समस्या होगी और यह देश के बाके हिस्सों के लिए भी एक खत्रा होगा वो basically इसको लेके कहीं न कहीं टांग अलाने की कोशिश कर रहे हैं अब इसको जड़ा समझने की कोशिश हम लोग करेंगे कि यह क् देखाई दे रहा है दोनों पार्टी इसमें कह नहीं रहे हैं लेकिन मुझे बिल्कुल साफ देखाई दे रहा है जो वेस बेंग और विधान सभा के एलेक्शन है वो अबसे बारा महीना रह गया है साल भर रह गया है दो एक दो तीर महीना पहले वो election commission का हो जाता है आचार पर महताफ इनरजी ने काम क्या किया है कि अन्होंने ये जितने bjp के जो ंको उनको घर के अंदर लॉगड़ां है तो उन्होंने कहा कि आप घर के अंदरा रहीए आप बाहर मन निकलेगे है कि बाखर निकलके बहुत भूमिये तो वहां क्या हो रहा है कि ग्राउंड पे ओ जो पूरी बाटने का काम, राशन बाटने का काम, वो त्रिनुमूल कॉंग्रिस के ही लोग ज्यादा दिखाई दे रहे हैं, अब जो दिखता है, वो बिखता है, एलेक्शन सामने है, क्योंकि अगर आप बाकी जगह देख लिए, उतर प्रदेश में देख लिए, तो रोज आ भाजपा की सरकार है, वहाँ सारा काम केवल भाजपा के वरकर कर रहे हैं, तो अब वहाँ पर क्या हो गया, विज बेंगॉल में, अब तक उसी तरह का प्लेयर वहाँ पर भी है, तो वो इन लोगों को कहना है, आप घर में रहिए, सो रक्षट रहिए, सिंटर का कहना है कि घर से बाहर नहीं निकलना था, आप घर के बाहर नहीं निकली है, तो फोटो नहीं खिच पा रही है, तीसरी बात मुझे ऐसा लग रहा है कि ये बिल्कुल साफ साफ लग रहा है, अभी तक जैसा होता आया है, अगर आप पास्ट में भी देख लें, मंतम अनुर जी का एक जैसे होता है कि she has a short fuse, वो थोड़ा temperamental है, तो एक मुझे ये लग रहा है कि उनको प्रोवोक किया जा रहा है, क्योंकि आप छे में से दो टीम, मतलब छे में से दो टीम, सबसे कम जिलों में, तीन तीन जहां पर हैं, आप दो टीम अगर वहां भेज रहे हैं, तो इसका आप प्रोवोक करा रहे हैं, आचा, होता क्या है कि जैसे पास्ट में भी वो प्रोवोक के कुछ बोलेंगी, वो आपके पक्ष में आ जाएगा, जैसे अगर आपको याद हो जब जब जैश्री राम किसी ने नारा लगाया और उनन उसको गाली वकी, तो वो उस तरह से पूरे द इनरजी ने, खुद, अब वो भी निकल गए गाड़ी लेके, और उन्होंने खुद वो हैंड वाला जो बाइक होता है, उसको लेके उन्होंने राजा बजार और पार्क सरक्स, तपाक सिया, कई जगा घुम घुम के, उन्होंने खुदी अनॉंसमेंट करना चुदू क्या क अब जो बूल मुद्दा है, जो हम अपने कंक्लूड करने के लिए कि ये क्यों हो रहा है, इसको कैसे ये देश के लिए खराब है, क्यों खराब है, मैं बता हूँगा, पहली चीज, आयम सीटी, जो सेंट्री गोर्मेंट है, वो मिनिस्ट्री ओफ होम से अगर जा रहा है, law and order, आप any state of imagination से state subject है, center government को इसमें interfere करना ठीक नहीं है, ये, it is in no uncertain terms, अगर इसमें कुछ करना था, तो वो team under the ministry of health होनी चाहिए थी, क्योंकि ये health emergency है, ये law and order situation की बात नहीं है, तो treatment ही बिलकुल फरक होता, एक, दूसरा मेरे हिसाब से, ये अगर आप इन लोगों को भेज रहे हैं, तो इन लोगों को आप inspector की तरह क्यों भेज रहे हैं, ऐसा auditor को भेज रहे हैं, क्या हुआ, क्या ठीक नहीं हुआ, वो राजीर सिना ने आज बोला है, जो ठीश सेक्रिटीर है, वो परसों नहीं गए, कल फिर होगा है उनसे मिलने हैं, और वो कह रहा हैं कि ये पांच लोग आए हैं, गाड़ी में बैठके, ये घूम के कौन से इनके पास ऐसी दिर्व दिश्री है, कि जिससे पता कर लेंगे कि यहां क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, हमसे डेटा लेना है, आचा इस समय ये तो इसको कुछ शुगर कोटेट कर देना चाहिए था, शुगर कोटेट का मतलब, भई IMCT की ये टीम जा रही है, पहली चीज़, ये स्टेट की तरफ से होना चाहिए था, बात पहले कर लेनी चाहिए थी, और स्टेट को बलाना चाहिए था, कि आखे ज़रा देख लीज़, है उस डिस्टिक में कि कोई समस्या है, तो बेहतर ये होता कि आप ही कहते हैं कि इसके लिए हम extra कोच बजट आपको दे रहा है, हम extra PPE kits दे रहा है, मतलब, सिंटर की तरफ से ये हम extra आपको दे रहा हैं, क्योंकि ये worst hit districts हैं, और इनको आप ठीक धंक से handle करिए, ये नहीं, आप पांच लोग और पहुंच जा रहे हैं कहने के लिए कि मुझे भी पीपिकर्स दे दो मुझे लॉजिस्टिक सपोर्ट दो मुझे खाना दो मुझे यह तो कौन सी बात है तो आपका बेसिक जो जो पोजिशनिंग है वही कहीं न कहीं सेंटर और स्टेट के जगडे को बढ बदकारी जाके वह बीएसेफ और सीमा सुरक्षाबल और इनके गेस्टाउस पे रुक रहे हैं और इंसे ग्रांड सपोर्ट ले रहे हैं जबकि जबकि उसमें बिल्कु स्पष्ट कहा गया है लेटर में कि यह स्टेट गोर्मेंट करेगी तो यह आपको स्टेट मैंने अपने कुछ फॉज के मित्रों से भी बात की है और मुझे ऐसा लगा कि जब फॉज मैं पहले भी कहता हूँ जब फॉज कहीं कोई ऐसी आपदा आती है तो सबसे पहले हम लोग फॉज को बलाते हैं लाटूर हो चाए बंद्रिनात की समस्या हो या करी में भी हम लोग फॉज को फक्र बलाते हैं इसमें फॉज को नहीं बलाया जा रहा है तो मुझे जितने फॉज के लोगों ने कहा हुनका कहना है कि वह एक बहुत calculated वह है कि फॉज को इस समय इंसुलेट करके रखा जा रहा है क्योंकि अगर फौज में कहीं पहुंचा तो हमारे कहीं नरा कही देश की सुरक्षा की बात आ जाएगी तो एक calculated decision लिया गया है कि इसको फॉज को इससे अलग रखा जाएगा मेरी जितनी बुद्धी है BSF और SSB भी paramilitary forces हैं paramilitary police बोलीजे जो भी और ये भी उस देश की सुरक्षा से ही कहीं सम्मन देते हैं अब यहाँ पे ये लोग जो कोरोना की टीम जा रही है उसको monitor करने हैं अगर ये BSF और SSB के guest house में और उनकी आवभगत में और उनकी vehicle में घूमना चुब कर रही है तो कहीं न कहीं SSB और BSF के लोग भी exposed हो रहे हैं तो ये मोल रूप से जो हमारा principle है कि we will insulate our paramilitary or defense forces ये उसको flout कर रहा है तो इसको वहाँ उन लोगों को नहीं होना चाहिए आप अपने जगड़े करते रही है आप state government से कहें आप से कहें आप जो करना चाहिए ये वो करिए लेकिन आपको कम से कम इन लोगों को involve नहीं करना चाहिए अगर आप सियासत कर रहे हैं मतलब अगर इसका primarily अगर it is driven सियासत और जैसा मतलब जैसा माना जाता है कि हमारे home minister साभ बहुत दक्ष और कुशल election के प्रबंध में उनका वो है क्योंकि उस chronology को भी समझ लीजे कि 14 April को प्रधान मंत्री ने national television पे देश को बताया कि जब पहला case हमारे हाँ आ गया था उसी दिन से हम लोगों ने action ले लिये थे precautions ले लिये थे सब जगत लोगों की screening होने लगी थी इस तरह की बात उन्होंने 14 April को कही है लेकिन जब पहला case आ गया था हिंदुस्तान में उसके बाद की कुछ मैं 4-5 incident बोल दे रहा हूं की वो आप वो कर रहे थे की आप उस समय क्या कर रहे थे पहला दिल्ली election 8 February को हुआ उससे पहले यहां पे पहला case आ चुका था क्या कर रहे थे हमारे party विशेश के लोग या आप सको पता है Defense Expo बड़ा हिंदुस्तान में लखनों में 5-8 February को हो रहा था जिसमें 70 देश के लोग आए थे 172 फॉरण institutions आए थे फॉरण जो बेशने वाले लोग अपना सामान आए थे यहां एक बड़ा जमावड़ा हुआ था उससे पहले यहां पता लग जया था कि यह है दिल्ली के रॉयट्स 23 फरवरी को हुए थे और सब को पता है कि रॉयट्स कैसे हो और क्या हो रहे थे फिर नमस्ति ट्रम का रिक्रम 24 फरवरी को एहंदाबाद में हो रहा था वो उसके पहले मतलब उस प्रशामन्ति के भाष्णों के अनुसार हमें पता लग गया था कि यह है और हम लोग उसको स्क्रिणिंग करना शुरू कर दिये थे मौध्य प्रदेश सरकार को गिराया और किस तरह से MLA लोगों को हम लोग बैंगलॉल ले गए और क्या किये और कैसे सरकार गिराया 20 मार्च को कमलनाथ का इस्तीफा होता है 23 मार्च को शिवराज सिंग चौहान का 23 मारच को होता है जब कि 22 को हम सब लोग जंता कर्फू करते हैं ये chronology मैं ने इसलिए बताई है कि मैं बिलकुल मेरे हिसाब से दो चीजें ये federal structure को अगर इस तरह की बात हम लोग करेंगे तो कहीं न कहीं उसको वो एक confrontation की बात आएगी जो इस समय देश के लिए ठीक नहीं है तो इस पे थोड़ा रोक लगनी चाहिए ये जो IMCT की टीम जिस धंग से जा रही है दूसरा आंत में मैंने मेरे साती हैं डॉक् की थी कि इसके क्या precautions हो और इसको कैसे मैं बात कर रहा हूं coronavirus की उन्होंने बहुत ही अच्छी और सठीक बातें बताई हैं कुछ एक दो मिनिट की बात है इसको भी जरा सुन लीजे ये हमारे daily routine में कैसे कैसे हम इसको prevent कर सकते हैं उसके बारे में कुछ जानकारी देंगे धन् करोना संक्रमन के कारण बचाओ के लिए lockdown की जो इस्थिती है उससे सभी लोग अपने घरों के अंदर हैं और ऐसे में स्क्रीन का उपयोग बढ़ गया है चाहे वो movies, news देखने के लिए या video conferencing या work from home या school colleges में जो online classes चल रही हैं उनके कारण या mobile पर whatsapp के उपयोग के कारण ऐसे में आखों में तनाओ, सर में दर्द, गर्दन में दर्द, पानी आना और आखों के लाल होने की शिकायतें बढ़ रही हैं इस संबन में आपको कुछ सुझाओ देना चाहूंगा कि जब भी आप स्क्रीन का उपयोग करें उसकी दूरी जो है TV की कम से कम 6-10 feet की दूरी पर रहे और मॉनिटर भी कम से कम 25-30 इंच की दूरी पर होना चाहिए, जो इल्यूमिनेशन है वो कमरा भी आपका इल्यूमिनेटर होना चाहिए, बिल्कुल अंधेरे कमरे में बैठ कर TV या मोबायल को अपयोग नहीं करना चाहिए, जो मॉनिटर है वो भी साफ होना आग की सते से नीचे की तरफ होना चाहिए लेट कर या करवट लेकर कभी भी मुबाइल या लैपटॉप या टीवी का उपयोग नहीं करना चाहिए क्योंकि लेटने से या करवट से देखने से जो सर्वाइकल स्पॉंडलाइटिस के मरीज हैं उनके गर्दन में दर्द भी ब प्रयोग कर रहे हैं वो इस समय बेहतर होगा कि चश्मे पर स्विच कर जाएं इसके अलावा आखों को हमें कभी पोंचना नहीं चाहिए जब भी घर के बाहर निकलें तो मास्क लगा कर निकलें और सोशल डिस्टेंसिंग को हमेशा फॉलो करें बाहर अगर आख में चाहे क अभी भी आखों को नहीं चुना चाहिए क्योंकि आखों के माध्यम से भी कोरोना वाइरस शरीर में प्रवेश कर सकता है इसके अलावा खान-पान का भी विशेश महत्व है जो इस समय ताजे फल सब्जी बजार में आ रहे हैं हरी सब्जीया है पपीता है उसका अधित प् और शरीर की प्रतिरोधक्षंता को भी बढ़ाती है जिससे वाइरस में वाइरस से लड़ने के लिए शरीर को शक्ति मिलती है धन्यवाद आशा है आपको यह सुझाओ लाबदायक सिद्ध होंगे नमस्ते आपको हमारा इकार पर मच्छा लगा तो खृप्या सब्सक्राइ झालता यहाद कैस्ट झालता व्ग कृष्णत रीमारा इकार हो多 यहाफ ऑन्यवादी लाइरस पृष्णता आपको आपको दो्ड़ने काई आपको भी है अन्यवाता है वाइंस कायए।